IPL 2022 की तैयारियाँ लगभग पूरी हो चुकी हैं और सभी टीमों ने अपनी कमर कस ली है। पहली बार आईपीएल में 10 टीम खेलती हुई नजर आएँगी, जिसमें से एक अहमदाबाद की टीम भी शामिल है। सीवीसी कैपिटल ने इस टीम को छप्पन सौ करोड़ रुपए में खरीदा है और आज के इस वीडियो में हम लोग नई IPL टीम अहमदाबाद के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानेंगे किसने खरीदी आईपीएल अहमदाबाद की team. International equity investment firm CVC Capital ने अहमदाबाद की टीम को खरीदा है। सीवीसी कैपिटल ने इस टीम को छप्पन सौ करोड़ रुपए में खरीदा है। दूसरा, कौन होगा टीम का प्रायोजक? आईपीएल में एक प्रायोजक की अहम भूमिका रहती है। खिलाड़ियों की जर्सी पर प्रायोजक का नाम होता है। अहमदाबाद की टीम का प्रायोजक स्लाइस है और आधिकारिक रूप से तीन साल तक अहमदाबाद फ्रेंचाइजी के साथ जुड़ा रहेगा। हालाँकि अभी इसकी आधिकारिक घोषणा होनी बाकी है। कौन होगा टीम का कोच? वर्ल्ड कप विजेता भारत के पूर्व कोच गैरी कर्स्टन इस टीम के मेंटोर होंगे। वहीं भारत के पूर्व तेज गेंदबाज आशीष नेहरा मुख्य कोच की भूमिका निभाएँगे और इंग्लैंड के पूर्व खिलाड़ी विक्रम सोलंकी टीम के क्रिकेट डायरेक्टर की भूमिका निभाएँगे। कौन से खिलाड़ी किए हैं अहमदाबाद ने रिटेन? आईपीएल मेगा ऑक्शन से पहले अहमदाबाद की टीम को तीन खिलाड़ी चुनने थे। नियम के मुताबिक अहमदाबाद की टीम ने भारत के बेहतरीन ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या, अफगानिस्तान के स्पिनर राशिद खान और युवा खिलाड़ी शुभमन गिल को अपने साथ जोड़ा है। हार्दिक पांड्या और राशिद पर 15 करोड़, वहीं शुभमन गिल पर 8 करोड़ रुपए का खर्च किया है। हार्दिक पांड्या को कप्तानी की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। आज के लिए बस इतना ही। क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबर और रिकॉर्ड्स के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Chak de Cricket. धन्यवाद।